Hello Everybody, Welcome to Divinely Guided 7777 कैसे हैं आप सब लोग मैं आ गई हूँ एक और fresh reading के साथ That is message of the day So let's see कि किस के लिए है आज का message किस energy में है, किस तरहा का है ये एक short video होगी अगर आप morning में देखेंगे तो आपके लिए guidance है और अगर आप end of the day देखेंगे तो ये आपके लिए day reflection होगा Message वही लीजेगा जो लगे आपको अपनी situation से match करता हुआ बहराल ये message of the day है तो कहीं न कहीं आपसे resonate ज़रू करेगा और मैं हमेशा की तरह कहती हूँ कि अगर इसमें से कोई भी चीज आपसे match नहीं करती तो it's all okay because हर reading हर किसी के लिए नहीं होती बट अल्ला ही जाने अल्ला ही पूछे उन लोगों को जिनको बहुत जादा शौक होता है कल भी मैं comments देख रही थी किसी खातून ने या कोई जो भी होंगे जो भी subscribers है पता तो चलता नहीं के male या female है उन्होंने लिखा भी कि जो है वो इसमें से 30% resonate हुई तो नीचे किसी सहाब का या पता नहीं कोई खातून है तो मैं क्या करूँ आपके साथ हुई तो मैं क्या करूँ तो I mean आपको क्या है जिन्दगी में कोई काम नहीं या फजूल में जो कमेंट पर कमेंट किसी के करना कोई अपनी फीलिंग्स अपनी चीजें बता रहा है कोई कुछ भी कर रहा है उसको यही एक फोरम मिल रहा है अपने आपको express करने का क्या कर सकते हैं भाराल चलिए जनाब message of the day क्या है आज का message message of the day क्या expect कर सकते हैं आप क्या possibility होगी आज message of the day message of the day message of the day ten of swords message of the day eight of wands and night of wands ठीक है थोड़ा सा alert रहने की भी जरूरत है आज और थोड़ा सा open होने की भी जरूरत है ताकि आपकी तरफ यह communication आ सके ace of pentacles लग रहा था मुझे ace of pentacles किसी ऐसे person की तरफ से आ रहा है जिसकी जो कि आप से नराज रह चुका है या आप उससे नराज हो चुके है okay eight of pentacles ace of pentacles यहां पर किस context में आया है काफी परिशानी वाली राते गुजारी हैं आपने और आपको किसी ने बहुत बुरी तरीके से आपको किसी ने हर्ट किया था और हर्ट करने के बाद आपने बहुत अर्से तक अपॉलिजी को एक्सपेक्ट किया कि यह माफी मागी जाएगी लेकिन नहीं और उसके बाद आपने और उससे भी जादा टफ टाइम गुजारा आपकी जिम्मेदारियों में और जादा इजाफा बढ़ गया जो के सोचों पर मब्ली जादा थी और आपने बड़ी मेहनत से अपने पर काम किया अपने आपको बिजी रखा आपने एक खत्तक कोशिश की क्या किसी चीज इस मामले को मेंड कर लेंगे इस मामले को ठीक कर लेंगे और आपने ये अपने उपर इंप्रेशन ले लिया था कि ये जो भी परसन है ये जो भी परसन है वो हर हालत में यहाँ पर आपसे नराज ही है और आप भी आपके दर्मिया आपने भी फिर कोई ना कोई conclusion ले ली थी कि अब दोनों के दर्मियान ऐसा कोई resolution नहीं हो सकता कि जिससे चीज़े ठीक हो जाए But finally, with the ace of pentacles आपकी तरफ एक solid offer आ रही है एक ऐसी offer आ रही है जिससे हो सकता है misunderstandings दूर हो यह pentacle की form में है तो हो सकता है आपको कोई कुछ business point of view से money point of view से कुछ offer करे और यह जो भी offer होगी तो definitely इसका अपना कोई definitely concern होगा यह जो offer होगी यह communication पे based करेगी आज की overall energy अगर मैं check करूँ a proposal, an offer, an offer in terms of tangible form कोई tangible form होती ना कोई solid चीज़ होती जो आपके हातों में आने वाली होती है यह कोई वैसी चीज़ होगी money, gift, packaging literally अपने दिल की कोई ऐसी बात जो के bookे वगएरा इस तरह की form में expressions के साथ जाए कोई ऐसी offer है जो के कोई person आपको देना चाहता है बड़ी offer, it's not a small thing एक बड़ी offer है उसमतब यह नहीं होगा के बड़ी से मुराद कोई 3-4 किलो का कोई ऐसी चीज़ होगी the point is के एक बड़ी offer है जो अपने अंदर एक बहुत जादा वजन रखेगी ठीक है ना कोई ऐसी बात जो के discussion पर बेस्ट हो और उस discussion से कोई clarity हो जाए ऐसी भी offer आ सकती है but a big offer in terms of monetary and material thing material चीज़ होगी कोई overall energy में ठीक है context मैंने आपको बताती है now coming back to this आपको किसी ने hurt किया अपने ने किसी ने ठीक है backstabbing होई आपके साथ आपको धोका मिला और उस धोके को आपने किसी के साथ भी discuss नहीं किया कोई communication आपने नहीं करी आपने किसी को नहीं बताया कि आपको आप इतने जादा hurt हो गए आपको किसी ने इतनी बत्तरीन तरीके से cheat किया लेकिन आज की दिन अगर मैं देखूँ आपके इस backstabbing का discussion open हो रहा है कोई आप से communicate करेगा कि यह हुआ क्यों है ठीक है या आप किसी के साथ मिलकर यह जो offer आ रही है यह हो सकता है यह यह person हो मुझे लग भी रहा था यह person इस वक एक high energy में है इस वक इसको लग रहा है कि इस वक बात करना बहुत ज़रूरी है बात की जाए लेकिन इस person के mood की consistency की guarantee नहीं है यह person बहुत passionate होकर आपकी तरह आना चाहता है because यह आप से बात करना चाहता है यह खुद इस वक इस तरह कि किसी मस्कले में फसा हुआ है तो हो सकता है आज आपके पास किसी ऐसे person की communication का hint या आपको signal मिले जो आपको लगे कह रहे यह कहां गायब थे दिनों से इनको कैसे ख्याल आ गया और इनका तो यही होता है अपनी मरजी से आते है अपनी मरजी से चले जाते है इनके उपर भरोसा नहीं किया जा सकता यह बात दूसरा यह कि बिग पॉसिबिलिटी है कि आज आपको कोई ऐसी बात पता चलेगी जिसमें आपको लगेगा रहे यह इच्छा है यह मामला यह था और यह इतना बड़ा मेरे साथ हैंड हो गया आपको यह पता चलेगा एक धोका और बैकस्टैबिंग जो है वो आपके उपर आज आशकार होगी यानि कि आज आप पर ओपन हो जाएगी ठीक है अपनी एनरजी को आप बहुत जादा चेक कीजेगा क्योंकि अगर बहुत इसा होता है कि गैदरिंग में बैठे वे होते हैं तो गैदरिंग में इनसान की एनरजी बड़ी प्लेफुल सी बड़ी लाइट हाटे हुई भी होती है वो एक्सपेक्टी नहीं कर रहा होता है कोई सदन नीउस कोई शॉकिंग नीउस बताई जाएए तो यॉडिम से फाइट यहुटалист नहीं कर रहा हुथ A तो आप उसको एक्सेप्ट करने में प्रॉसिय ना कर सके अगरण एक्सेफट उन्हें पताई कंई है तो आप थोड़ा सा corner लेकर time लेकर उस पर focus करके उससे बात जरूर कीजेगा because वो आपको बताएगा कुछ serious thing ठीक है और उसी से related यह offer होगी जो के नजर आ रही है मुझे लग रहा है कोई misunderstanding आज clear होगी और वो misunderstanding कुछ ऐसी भी clear होगी किसी अपने नहीं आपको hurt किया था और किसी अपने ही के थूँ आपको यह misunderstanding ओपन होते वे नजर आ रही है जो कि communication पे based होगी और यह बहुत speed में होगी बहुत ही तेजी से कोई person आ रहा है आपको बस अपने sentiments को control करना है आप खुद मतकूत पढ़ियेगा कि नहीं तुम्हें ही शायद मुझसे वह बात करनी है assumptions पर मत जाएएगा खुद आने दे इस चीज़ को तो जादा better है ठीक है ना लेकिन हाँ आप hurt है किसी matter को लेकर किसी person को लेकर किसी ने आपको बहुत बुरी तरीके से ट्रस्ट वर्दी एरिया की तरफ से आपको धोका मिला है और वो चीज़ आज आपके ओपर open होगी कि वो हुआ क्यों है सही है तो यह तो आपको tarot से पता चल रहा है let's see यहाँ से influence चेक करते है take a stand follow your energy मैंने कह दिया था ना आपसे आप यही कीजेगा किसी की कोई आपसे बात करने के लिए right time और options को चूज करेगा लेकिन आपने अपनी energy को follow करना है आप कौन सी news किस वक्त लेना चाहते है यह control आपके हाथ में है आप कौन सी बात किस वक्त सुनना चाहते है यह control आपके हाथ में है और अगर कोई आपके ओपर हावी होने की कोशिश करे तो घबराने की जरूरत नहीं है डर्णा नहीं है आप अपनी बात पर काइन रहिएगा अगर इस बैक स्टैबिंग और धोका दही वारे मामले को एक से दो साल हो गया है लेकिन आपने जब यह रिसीव किया था और जो आपको पेन मिला था वो मत भूलिएगा वक्त गुजर गया जखम अपने आप भर गए जिसने आपको तकलीव दी आज वो आपको सेटल देखकर आपकी तरफ आ रहा है यह और शी शुड नो कि आपके स्पेन से गुजरे हैं यहां से तो आपको यह इंफ्लोएंस हो रहा है नमबर फॉर यह नमबर फाइव नेक्स्ट कमिंग वीक में का थर्जडे जो कि सिगनिफिकेंटली यहां रिखावा है बहुत गौर से लिखावा है क्या आप थर्जडे तक कोई न कोई चीज होगी यह जो भी मामला होगा हो सकता है थर्जडे तक हो तो आप यह देख लीजेगा प्लस नमबर फॉर किसी की डेट ओफ बर्थ हो सकती है जो आप से कॉन्टाट करें उसकी हो सकती है फॉर प्लस फाइब नाइन नाइन किसी की डेट ओफ बर्थ हो सकती है वाइस वर्सा ठीक है देखते हैं जनाब किस एंजल नमबर से क्या अफर्मेशन और गाइडन्स आ रही है जतना अच्छा लगता है कमेंट बॉक्स में पूरी अफर्मेशन को लोग टाइब करते हैं और खुद अपने आप से कह रहे होते हैं वही चीज़ें आइम स्ट्रॉंग, आइम हेल्दी, आइम पीस्फुल, आइम पॉजिव बहुत अच्छा लगता है मुझे यही वो चीज़ें जो हमें दुनिया में कोई नहीं कहता है हमें खुद अपने आपको कहने की ज़रूरत है ताके हम अपनी जिंदगी में आगे बढ़ सकें पॉजिटिव माइंड सेट के साथ चलिए जनाब, देखते हैं नमबर सेवन्टीन अगर आप जिस भी रहा का कोई काम करते है हो सकता है यह कोई ओफर ऐसी हो कि कोई आपको बोले तुम मेरे लिए यह कर दो तो collaboration, aliens वाली बात आज नहीं matter करेगी अगर कोई आपकी services को avail करना चाहता है तो आप उसको एक deadline दीजिए, एक timeline दीजिए because आप जो है ना अकेले काम करने वाले person है आप अकेले काम करते हैं तो बिलकुल ठीक करते हैं और बहुत better करते हैं ठीक है क्योंकि आप जब कभी भी quality work देते हैं तो वो तभी दे पाते हैं जब आप अकेले काम करते हैं वो unbelievable होता है आप independent भी हैं आपके अंदर एक एरादे की पुखतगी भी है और आप इस लाइक हैं कि आप हर step पर ऐसी performance दें जो के दियानदारी, efficiency और complete सलाहियत से भरपूर होती है तो आज के पूरे दिन में आपने आपको यही कहना है कि आप जो कुछ भी कर सकते हैं वो अपने end पर कर सकते हैं आप खुद मुखतार हैं आप independent हैं अपने तई कोई भी काम करने के ठीक हैं तो आज की affirmation में अलहमदलिल्ला, अलहमदलिल्ला, I am happy, I am positive, I am strong and I am independent ठीक है, आज का message यही है आज के message में बहुत मोटी मोटी चीज़े हैं जो आपको याद रखने की जरूरत हैं देखें कौन सी चीज़ आपसे क्या match करती हैं और जिनसे match नहीं करती वो अपना मूँ बंद करके रखें ठीक है, क्योंकि हर reading हर किसी के लिए नहीं होती अपना बेहत ख्यार रखियेगा कोई confusion हो, कोई बात पुछनी हो तो you can contact me description box में मेरा number दियावा है take care, bye bye